आज कल तो पुलिस वालों को देखकर लोग बाग इस तरीके से मास्क पैम लेते हैं जैसे कोई नई नवेली दुलन जेट और ससुर को देखकर पल्ला कर लेती हैं गुट मॉनिंग इडिया कैसे हो 12 के बच्चों वेलकम बैक तो यूर ब्यूटिफुल से चैनल विद विद यूर हैंडसम टीचर जिसका नाम है फिजिक्स बाई राहूर बंसर मैं आपको वादा क्या था कि संदे को लेकर आएंगे हम चैप्टर नमबर 3 की डाउट क्लास करवाने वाला हूं कि डाउट क्लास के कुछ कोशन से इंपोर्टन तो टाइम विस्ट ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं फट अफट तो मुझे पहला कुशन भेजा है बची ने जो बड़ा है इंट्रस्टिंग सा और अच्छा कुशन है आप लोग ध्यान से देख लीजेगा कुशन कुछ इस तरीके से है कि आपके पास दो कैपसिटर है आपके पास बच्छों दो कैपसिटर है इस तरीके से आपके पास दो कैपसिटर है दोनों का डिस्टेंस दी है एरिया जो ए था यहाँ पर दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया यह हो गया यह भी हो गया यह जो डाइलेक्ट्रिक है इसकी थिकनेस टी है इसका एरिया भी टी है अब बात यहाँ पर करते हैं यह जो डाइलेक्ट्रिक है इसकी वैल्यू दे रखी है टू और इसकी डाइलेक्ट्रिक की वैल्यू भी दे रखी है टू आपको निकाल लिए इस टी या नीचे का हिस्सा अगर मैं ब्लॉक कर दूँगा तो उपर से एक current flow कर जाएगा उपर का हिस्सा ब्लॉक कर दूँगा तो नीचे से current flow कर जाएगा तो ये दोनों के दोनों लगे हुए है parallel के अंदर और parallel में add होते थे हमारे directly यहां पर देखिए अगर मैं यह हिस्सा ब्लॉक करूंगा तो current आगे flow नहीं कर पाएगा यह ब्लॉक कर दूंगा तो भी current आगे flow नहीं कर पाएगा और यह हो गए हमारे पास series में series का मतलब हो गया सर नीचे पैर उपर means reciprocal आईए करते हैं sol तो parallel के अंदर बच्चों क्या होगा हमारे पास cp equals to होता है c1 plus c2 इसकी capacitance का formula हुआ करता था epsilon not a by d तो हमारे पास आया epsilon not a एरिया हो गया आधा तो 2 नीचे आएगा और distance is same d दूसरे का भी epsilon not a by 2d लेकिन क्योंकि यह फिल है dialectic से तो साथ में 2 multiply कर देंगे तो हमारे पास यह कितना आजएगा यह आजएगा 3 times epsilon not a by 2d इस question को भी हम यही पर छोड़ते हैं हलक यह chapter number 2 का question है कोई बात नी doubt class जब मैंने रखी थी तो बचे ने पूछ लिया मैं बता रहूं आपको यह पर यहां पर देखें सीरीज में epsilon not a by यह थिकनेस बसी पूरी थी d t निकल गया तो d minus t इसकी capacitance आएगी epsilon not a by t 2 से हम साथ में multiply कर देंगे और इंगर reciprocal तो d minus t ऊपर चला गया epsilon not a नीचे आ गया उसी तरीके से t ऊपर चला गया 2 times epsilon not a नीचे आ गया 2d upon me 3 times epsilon not a यहां पर हमने else की में लिया 2 times epsilon not a यह आ गया 2d minus 2t plus t epsilon not a से epsilon not a चला गया 2 की multiply 2d में करी तो यह हो गया 4d यह बचा minus का t minus t की 3 में करेंगे तो आएगा minus का 3t और 3 की 2 में करेंगे तो यह आ गया आपके पास 6d 4d 6d दरा के minus का हो गया यह बचा minus का 3t यह आ गया minus 2d equals to minus का 3t और d की value आगी 2d upon me 3 इस तरीके सा हमने निकाली thickness की value next question बच्चे ने पूछा है और बच्चे ने पूछा है और बताया है कि यह AI PMT All India Pre-Medical Test 2012 के mains में भी आया हुआ है आई यह देखते हैं क्या है यह question question है बच्चो टू metallic spheres of radii 1 cm and 3 cm दो आपके पास metallic spheres है जिनकी radii है 1 cm और 3 cm यह मान लिया R की value 1 cm यह मान लिया R की value 3 cm इस पर charge है minus 1 into 10 की power minus 2 coulomb और इस पर है 5 into 10 की power minus 2 coulomb इनको conducting wire से connect कर दिया तो बताईए finally bigger sphere पर कितना charge होगा बाद में bigger sphere पर पहले यह सोचो charge बढ़ेगा या घटेगा positive charge का मतलब है positive potential और negative charge का मतलब है negative potential तो obviously higher से lower की तरफ हमारा charge flow करता है high potential से low potential की तरफ वो flow करता है तो high potential का मतलब basically हो गया ये वाला low potential हो गया ये वाला तो हम बोलेंगे charge जो flow करेगा वो किस direction में करेगा हमने मान लिया इस charge की value starting में q2 ये मान लिया q1 और जो charge transfer करा वो मान लिया q तो q की value अगर निकलाएगी तो final charge इस पर कितना बचेगा तो q2 में से q घटा देगे चार्ज जब तक transfer करेगा जब तक की दोनों पर potential क्या नहीं हो जाएगा equal तो यहाँ पर भी वही बात समझीए कि v1 की value हो जाएगी v2 के बराबर तब तक हमारा charge flow करेगा आपको याद होगा q की value भुआ करती थी cv तो v आपके पास हो जाएगा q by c तो यहाँ पर हमने लिया बच्चो q1 upon में क्या आजाएगा आपके पास c1 उसी तरीके से यह आजाएगा q2 upon में c2 लेकिन अब बात सोचने वाली यह है कि यह वाला q1 और यह वाला q1 बराबर थोड़ी ना होगा इस पर जब कुछ extra charge q आजाएगा तो अब इस पर final charge कितना हो जाएगा q1 प्लस q यह वाला charge वो है जो q1 प्लस q माना जाएगा तो आपने इस q1 की जगह लिखा q1 प्लस q नीचे आगया c1 ऐसे ही यह हो गया q2 माइनस q नीचे आगया c2 हम इसको variable form में ही solve करते हैं अभी तो q1 प्लस q capacitance किसी isolated sphere का formula हुआ करता था 4 pi epsilon not r इसकी radius यह हो गया q2 माइनस q upon में 4 pi epsilon not capital r 4 pi epsilon not से 4 pi epsilon not चला गया r की value centimeter में रखेंगे r की value centimeter में रखेंगे तो ultimately centimeter भी cancel out हो जाएगा आपको यहाँ पर 10 की power minus 1 लगाने का कोई logic नहीं बनता cross multiply करते हैं हम बच्चों यहाँ पर तो q1 की r में करी यह बना q1 into r plus q into r यह बना q2 into r minus q into r हमें निकाल लिए छोटे वाले q की value तो q into r plus q into r यह हो गया q2 r minus q1 r और q common ले लेंगे यह बचेगा थब गया मैं बुलते बुलते हैं यह हो गया आपके पास r plus r चलिए निकालते हैं फटा फट से इसकी value देखते हैं वो क्या आने वाली है तो q2 की value आई आपके पास 5 into 10 की power minus 2 r था 1 cm तो यह आगया 1 into 10 की power minus 2 q1 की value थी negative में तो यह बन जाएगा positive में 10 की power minus 2 capital R था 3 तो यह बन जाएगा 3 into 10 की power minus 2 r plus r यहने के 3 और ए 4 cm यह बन जाएगा 4 into 10 की power minus 2 10 की power minus 4 10 की power minus 4 आपने common ले लिया अंदर बच्चा 5 जमा 3 नीचे आगया 4 into 10 की power minus 2 जो cancel out होके 2 power बच गई 5 और 3, 8 को 4 से divided दलेंगे तो ultimately answer आया 2 into 10 की power minus 2 q1 इतना charge transfer हुआ तो भईया बचा कितना इस पे यह था 5 into 10 की power minus 2 इसमें से चला है 2 into 10 की power minus 2 तो बचा कितना यह बचा 3 into 10 की power minus 2 q1 तो यह आया आपके पास इसका final answer चलते हैं next question पर next question बच्चा आपके पास है जो है वो है next question बच्चा आपके पास है question है उच्चा गया है कि कि जो किर्चॉफ्स का second low है आपको मैं याद दिला दूँ किर्चॉफ्स का जो first low था वो था sorry junction low या फिर current low केसी यह हम उसको बोलते हैं किर्चॉफ्स current low या फिर junction low और आपको मैंने बताया था class में आप check कर सकते हैं मेरी classes उसे मैंने बोला था जो first low है वो किसको follow करता है law of conservation of charge जबकि second low follow करता है law of conservation of energy आपको question यही बोला गया एक बच्चे ने question भीजा है कि कर्चॉफ्स का जो second low है वो basically किसको follow करता है तो इसमें option दिये वे actually तो यहाँ पर जो है कर्चॉफ्स के second low जो है वो law of conservation innovation of energy को follow करता है एक question भीजा है एक बच्चे ने मैं आपको बता देता हूँ बड़ा अच्छा सा question है यह इंप्रस्टिन सा है देखिए कर दे जहर सा question है है यह हो गया a b h c e f g और d यहाँ पर शो कर रहें यहाँ पर शो कर रहें 2 ampere यहाँ पर शो कर रहें 2 ampere यहाँ पर शो कर रहें 3 ampere यहाँ पर शो कर रहें 5 ampere यहाँ पर शो कर रहें 2 ampere और यह शो कर रहा 3 ampere आपको कुछ अगया है BC branch जो है BC यानि कि यहाल यह branch जो है इसमें कितना current होगा बच्चों यहाँ पर लगाएंगे हम junction rule यहाँ से चला 2 यहाँ से चला 2 अब यह मुड़ा तहाँ पर होगा इसी direction में तो मुड़ा होगा तो यह है out-going current इस point के लिए यह दोनों है incoming current तो आपको मैंने बताया था net incoming बराबर net out-going तो इस branch में कितना current हुआ बच्चों simple है दम चार एक अगला question मेरे पास आया है आपको बता देता हूँ बड़ा interesting सा question है यह भी question बड़े अच्छे-च्छे से बेज़े हैं बच्चों ने कुछ हाँ जी यह है छे वोल्ट की बैटरी यह है छे वोल्ट की बैटरी यह है दो ओम यह है दस ओम तो बोलो ओम शांती ओम आपको find out करना है electric current through the resistance tenom इसके अंदर देखो यहां से जो current निकला हमने उसको मान लिया x यहां से जो current निकला हमने उसको मान लिया y यह y उपर पहुंचा यह x यहां पर पहुंचा तो हम बोलेंगे यहां पर यह मुड़ गया x प्लस y उसके बाद आगे यह वापस यहां पर जाएगा तो फिर इसमें x हो जाएगा और इसमें जाब यह मुड़ेगा तो यहां पर फिर से y हो जाएगा आपको इस वाली ब्रांच के अंदर basically current निकालना है कितना current बहुत अच्छा question है ध्यान से देखते हैं बच्चों हम पहले इ हम पहले उपर वाले loop की बात करते हैं positive से निकले मेरी यादत है हमेशा positive से निकलने की positive से निकले और circuit से होते हुए वापर negative में घुसरे तो circuit से होते हुए गुसेंगे तो battery की जो value आएगी वो right hand side पर कहां पर right hand side पर कैसी आएगी positive आएगी तो हमारे पास बच्चों आया loop a, b, e, f, e, 1, a ऐसे बोलते हैं a, b, e, f, e, 1, a यहाँ पर कोई battery आएँ यहाँ पर कोई current नहीं है sorry current कैवा में resistance नहीं है लेकिन यहाँ पर resistance मिली तो यहाँ पर potential drop हुआ होगा और जिस direction में current जा रहा है उसी direction में जा रहे है तो 10 into x plus y है यहनिके मतलब हुआ resistance into current प्लस आगे चलें फिर इसमें मिला हमें 2 into x equals to 6 गुल्ड तो यह हमारे पास बना 10 और दो 12 x plus का 10 y equals to 6 दो से अगर हम इसको divide कर दें 6 x plus 5 y equals to यह बना 3 equation 1 उसी तरीगे से नीचे वाले लूप में हम जब चलेंगे लूप का नाम लेंगे c, b, e, d, e to, c यह लिया c, b, e, d, e to, c तो यह फिर से बोई आया 10 into x plus y लेकिन नीचे आगया 2 into y नीचे आगया 2 into y और बैटरी की value 6 जो है वो right hand side पर रहेगी यह आगया 10 x plus 12 y equals to 6 तो 5 x plus 6 y equals to 3 I hope आप लोग 12 के बच्चे है तो इन दोनों को solve कर लेंगे इन दोनों को solve करने के बाद linear equation in two variables यह है इन दोनों को solve करने के बाद एक्स और y की जो value आएगी उनको आप add कर देना बस simple उन दोनों को जब आप add कर दोगे तो आपको इस वाली branch के अंदर current की value मिल जाएगी अगर उपर वाली branch में पूँची होती तो केवल x नीचे वाली branch में पूँची होती केवल y लेकिन आपको इस branch में पूँची है तो value निकल के आएगी x प्लस y की help से कच्छों बात समझ में आ रही है बई बालकों चली आगे चलते हैं next question पर देखते हैं क्या question आपके पास आया है तो बच्चों next question है आपके पास question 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 हाँ जी next question आपके पास है एक बच्चे ने पूछा है कि sir यह जो alloy हम बनाते है एलोई जो हम बनाते हैं basically alloy की जो resistors हम बनाते हैं जैसे manganine की बात करे थी constantine की बात करे थी निक्रों की बात करे थी तो हम alloys की resistors बनाते क्यों है तो बच्चों इसकी दो reasons है अगर आप no down करना चाहों तो कर सकते हो कि why do we make resistors of alloys तो इसका एक reason तो यह है कि इसकी high resistivity होती है high resistivity होने का मतलब क्या हो गया जादा बड़ी resistance बनाने के लिए हमें छोटी सी length का इस्तमाल करना पड़ेगा और दूसरा इसका reason यह था temperature coefficient वाला याद करो coefficient का बहुत बड़ा असर सब्सक्राइब होता है temperature के according तो temperature के fluctuation से resistance की value में कोई खास प्रभाव नहीं आएगा in case of alloys कि नेक्स कोशन बच्चे आपके पास है यह है WSB यानि के वीडिस्टों बिंच पर और कोशन है कुछ इस तरीके से कि यह हो गया 10 ohm का यह हो गया 6 ohm का यह हो गया 3 ohm का यह हो गया 2 ohm का यह हो गया हरी ohm का और यहां पर भी लगाती आपने एक 2 ohm की resistance पांच वोड़ आपको पुछावाए इस ब्रांच ब्रांच बीडी में में मार्किंग कर देता है अपर a b c d इस ब्रांच बीडी में कितना करेंट फ्लो होगा देखो बच्छों सबसे पहले अगर यह आपका एमसी की कोश्चन है या फिर नहीं भी है आपको इसको conceptualize करना है सब्जेक्टिव कोश्चन है तो सबसे पहले देखो क्या यह रेशो सेम आ रही है अगर आ रही है तो आपका इसका इसका मतलब क्या होगे बैलेंस भीडेशन ब्रिज है और इस कंडिशन में 100% इसमें करन कितना होगा जीरो होगा अब हम इसको सॉल कैसे करेंगे बच्छों देखिए हमने मान लिया कि यहां से करन कितना फ्लो करा एक्स एक्स जब ऊपर वेया तो इसमें कितना शिप्ट कर गया Y और इसमें कितना बचेगा X-Y ये Y जब यहाँ पर पहुंचा तो इसमें कितना गया Z और इसमें कितना गया Y-Z ये X-Y जब यहाँ पर पहुंचा ये Z जब यहाँ पर पहुंचा तो इसमें कितना गया X-Y प्लस Z ये X-Y प्लस Z यहाँ पर पहुंचा तो वापस इसमें क तो आगे हम चलते हैं, आपको कितने वेरिबल से इसके इंतर हैं? तीन वेरिबल से आने का मतलब क्या होगा? आपको कितने एक्वेशन बनानी है? तीन एक्वेशन बनाने के बाद आपका याराम से स्वाल हो जाएगा, तो तीन एक्वेशन के लिए एक लूप आप ले लेना A A, B, D, A एक लूप ले लेना B, C, D, B और एक मैंने बोला था तीसरा लूप की अगर requirement पढ़े तो बैटरी वाला ले लो तो ज़्यादा बैटर है यहां से बैटरी वाला A, D, C इस पॉइंट सो अगर मैं नाम दे दूँ सपोज करो यह हो गया E, F और बैटरी की वैल्यू E1 तो हमारे पास आगया E, A, D, C, F E1, E इस तरीके से आप तीन लूप बना लेंगे और उन तीनों की सहायता से आप जब Z की वैल्यू निकालेंगे तो 100% कितना अंसर आएगा 0 आएगा करिए अगर इसको solve एक बच्चे ने एक theoretical question पूछा है कि सर यह बताए कि weedstone bridge जो experiment हम करेंगे तो उसमें कब ऐसा होगा कि हमारा galvanometer या हमारा पूरा apparatus most sensitive होगा बच्चों most sensitive हम जब बोलते हैं जब 4 resistance की value क्या हो same option बच्चे ने मुझे बोला है कि WSB experiment is most sensitive when all 4 resistances are approximately equal one of the resistance is very low as compared to others any two resistance are equal to infinity तो बच्चे इसका इंसर फिर्स है कि जब 4 की चारो resistance approximately equal होती है उस condition में हम बोलते हैं हमारा WSB weedstone bridge या meter bridge most sensitive होगा आगे चलते हैं बच्चों next question आपके पास है कि इन्हें weedstone bridge all the four arms have equal resistance R if resistance of the galvanometer arm is also R then equivalent resistance of the combination is तो आपके पास basically डेट जो डब्ल्य बढगो कुछ ऐसा मता है ऐसा और भाइयह एसा और भाइया ऐसा ये बना तो आप देखे बच्चों यहां पर यह आ कं क्योंकि R by R 1 आएगा, R by R 1 आएगा, यह WSB बैलेंस है, इसमें कोई current flow नहीं करेगा, जब इसमें कोई current flow नहीं करेगा, तो हमारे लिए इसकान देगा, खलास कर दो इसको, खलास, अब देखो, यह दोनों के दोनों series में नज़र आ रहे हैं, series का मतलब हो गया, R और R हो जाए 2R plus 2R, यह बन जाएगा, 4R square upon में 4R, और answer आपके पास आजाएगा बच्चो, R, resistance जो आपके पास निकल के आएगी, total वो कितनी आएगी आपके पास निकल के, R, साबास, साबास, अरे साबास ही तो दो दो बच्चो, ठीक है, next question एक बच्चे ने पूछा है मुझसे, कुशन पूछा है बच्चो, एक बच्चे ने कुशन और पूछा है लेकिन उसमें वर्ड आ रहा है, shunt, और यह आप पढ़ोगे चैप्टर नमबर 4 में, तो अभी आपको इसको कुशन को मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन मैं अपने दिमाग में इसको सेव कर लूँगा, हार्ड डिस्क में अपनी सेव कर लूँगा, ताकि आग आपको चल के बता सको, तो अभी मैं आपको कुशन नहीं बता रहा हूँ, नेक्स कुशन है बच्चो, इना मीटर ब्रेज, आप लोगो ने पढ़ा था मीटर ब्रेज, रेजिस्टेंस बॉक्स, आर की वैली तू ओम is connected in the left gap, left gap में लगा दी 2 ohm, और right gap में लगा दिया s जो unknown है, balancing point मिला 40 cm पर आपको याद होगा, r upon में s बराबर, l1 upon में l2 थी, left बाले में लगा दिया 2, right बाला हमें पता नहीं, 40 cm ये है, तो ये कितना होगी है, 60 cm, cancel out कर दिया, 6, 2, 12, 4, s की value आगई, 3 ohm. कोशन आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स कोशन एक बहुत अच्छा है, ध्यान से देखे लेना, आपके पोटैनिशोमेटर पर बेस्ट है, तो कोशन क्या है, for a cell, the terminal potential difference is 3.6 volt, terminal potential difference है 3.6 volt, जब circuit open है, open circuit के अंदर ये V की जगा हम इसको लिख सकते हैं, E, लेकिन जैसे ही हमन इसमिक resistance लगा दी, वो कहने का मतला है, ये closed circuit हो गया, अब जो आएगी वो आपके पास V आएगी, तो आपको निकाली internal resistance, बच्चों, internal resistance आपके पास formula मैंने बताया था, L1-L2 upon में, L1-L2 upon में, L1, और साथ में R, अब यहाँ पर length तो आपको नहीं दे रखी है, तो length directly proportional potential के, तो आप L1 की value 3.6, L2 की value 3, फिर नीचे 3.6, और R की value 5, यहाँ से आप internal resistance find out कर सकते हैं, नेक्स कोशन है हमारे पास, नेक्स कोशन है हमारे पास, एक कोशन और पूछा एक बच्चे ने, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, छोटा सा कोशन है, लास, उसके वादम class close कर रहे हैं, तो एक नेक्स कोशन बच्चे ने औरे पूछा है, जो हमारा first law of किर्चॉफ्स है, नेक्स का first law है, वो किस चीज़ को show करता है, वो show करता है बच्चो law of conservation of charge को, तो आज की class हम यही पर finish करते हैं, अगर फिर भी कुछ एक दो कुछ श्रिंच बच्चों के रह गए हैं, तो हम कोशिच करेंगे आगे आने वाले classes के अंदर, आगे आने वाले Sundays में हम complete कर दें, Sundays म याद रखेगा, आगे आने वाले हम रविवारों को यह class हम complete कर दें, till then, bye bye, best of love.